नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल pkgurujee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला हमारा प्रश्न है कि जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए। ठीक है, हमें बताना है कि जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए। ऑप्शन ए बीस, ऑप्शन बी बाईस, ऑप्शन सी चौबीस और ऑप्शन डी चौदह। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी यानी कि चौबीस। ठीक है, तो जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए। ठीक है, अब इन चौबीस में आपको पहला याद रखना है। तो पहले तीर्थंकर कौन थे? तो यह थे ऋषभदेव। कौन थे? ऋषभदेव। और आपको चौबीस में याद रखना है। तो चौबीस में कौन थे? चौबीस में थे महावीर स्वामी। ठीक है, तो इतना आपको इस प्रश्न से याद रखना है कि कुल कितने तीर्थंकर हुए, तो चौबीस। सबसे पहले कौन थे? तो ऋषभदेव। और चौबीस में कौन थे? तो महावीर स्वामी। आगे बढ़ेंगे कि किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। ठीक है, option A Mahipal, option B Devpal, option C Anantpal और ऑप्शन डी धर्मपाल। तो इसका जो सही आंसर है वह है धर्मपाल। ठीक है, तो धर्मपाल के द्वारा बौद्धों के लिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। ठीक है, और अगर हम बात करें विक्रमशिला विश्वविद्यालय की, तो यह एक भारत का प्रसिद्ध शिक्षा का केंद्र था। ठीक है, और विक्रमशिला और नालंदा विश्वविद्यालय दोनों ही पाल राजवंश के शासन के दौरान ही स्थापित किए गए और यह शिक्षा के लिए जगत प्रसिद्ध विश्वविद्यालय थे। आगे बढ़ेंगे कि किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ। ठीक है, नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हमें बताना है कि किस शासक के शासनकाल में हुआ। Option A Samudragupta, option B Ashoka, option C Chandragupta और ऑप्शन डी हर्षवर्धन। तो इसका जो सही आंसर है वह है अशोक। ठीक है, तो अशोक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का क्या हुआ था? गमन हुआ था। आगे बढ़ेंगे कि किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है। ठीक है, एशिया की रोशनी यानी लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए महात्मा गांधी को, ऑप्शन बी गौतम बुद्ध को, ऑप्शन सी माओत्से तुंग को और ऑप्शन डी अकबर को। तो इसका जो सही आंसर है वह है गौतम बुद्ध को। ठीक है, गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी या लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है।
आगे बढ़ेंगे कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे। ठीक है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक हमें बताना है कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे। Option A Makkhaliputra Gosal, option B Upali, option C Anand और ऑप्शन डी स्थूलभद्र। तो इसका जो सही आंसर है वह है मक्खलीपुत्र गोसाल। ठीक है, तो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे मक्खलीपुत्र गोसाल और जो भी आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे वो कहलाते थे क्या? आजीवक। ठीक है, और अगर हम बात करें मक्खलीपुत्र गोसाल की तो यह महावीर के क्या थे? महावीर के साथी थे। मक्खलीपुत्र क्या थे? महावीर के साथी थे और नियतिवाद और जैन धर्म में इनकी आस्था थी। ठीक है, तो मक्खलीपुत्र गोसाल क्या थे? महावीर के साथ साथी थे और इनकी जैन धर्म में आस्था थी। और जो आजीवक संप्रदाय है ये किस काल में, अगर काल की बात की जाए तो यह मौर्य काल में क्या हुआ था? लोकप्रिय हुआ था। और आजीवक संप्रदाय का जो उल्लेख है वह पतंजलि ने भी किया था। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था? ठीक है, बुद्ध के जीवन काल में ही क्या होना चाहता था? संघ प्रमुख होना चाहता था। Option A Devadatta, option B Mahakampa, option C Upali, option D Anand. तो इसका जो सही आंसर है वह है देवदत्त। ठीक है, तो देवदत्त जो था वह चाहता था कि हम बुद्ध के जीते जी ही संघ का प्रमुख बन जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। आगे बढ़ेंगे कि भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? ठीक है, भारत का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? Option A Sarnath, option B Sanchi, option C Gaya और ऑप्शन डी अजंता। तो इसका जो सही आंसर है वह है सांची में। ठीक है, तो भारत का जो सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है वह madhya pradesh के सांची में स्थित है, यानी इस प्रश्न का बी ऑप्शन सही है। और अगर हम बात करें सांची के स्तूप की, तो सांची के स्तूप का जो निर्माण कराया था ये कराया था सम्राट अशोक ने। कब कराया था? तीसरी शताब्दी में। और यहाँ पर बुद्ध के कुछ अवशेष रखे हुए हैं। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से जैन समुदाय के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? जैन समुदाय के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक हमें बताना है। Option A Sthulabhadra, option B Bhadrabahu, option C Kalakacharya और ऑप्शन डी देवर्षि क्षमा श्रवण। तो इसका जो सही आंसर है वह है स्थूलभद्र। ठीक है, तो जो सम, श्वेतांबर संप्रदाय है इसके संस्थापक थे स्थूलभद्र। अगर हम बात करें जैन समुदाय की, ठीक है, तो क्या हुआ कि कुछ मतभेद हुआ और जैन समुदाय दो पार्ट में डिवाइड हो गया। ठीक है, तो एक पार्ट हो गया श्वेतांबर और एक पार्ट हो गया दिगंबर। ठीक है, तो श्वेतांबर संप्रदाय की स्थापना की थी स्थूलभद्र ने और दिगंबर संप्रदाय की स्थापना की थी भद्रबाहु ने। ठीक है, तो दिगंबर की भद्रबाहु ने और श्वेतांबर की स्थूलभद्र ने की थी। ठीक है, और जो यह विभाजन था कि दो गुट बने या दो संप्रदाय बने, तो यह हुआ था चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में। आगे बढ़ेंगे कि बौद्ध धर्म में महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? ऑप्शन ए अहिंसा पर बल, ऑप्शन बी जाति रहित समाज, ऑप्शन सी देवी देवताओं की पूजा और ऑप्शन डी स्तूप पूजा। तो इसका जो सही आंसर है वह है देवी देवताओं की पूजा। ठीक है, बौद्ध धर्म में दो संप्रदाय थे, ठीक, कौन कौन? महायान और हीनयान। तो इन दोनों में क्या अंतर था? इन दोनों में अंतर था देवी देवताओं की पूजा का, क्योंकि जो हीनयान संप्रदाय था तो यह महात्मा बुद्ध को क्या मानता था? एक महापुरुष मानता था। लेकिन जो महायान संप्रदाय है यह महात्मा बुद्ध को क्या मानता था? देवता मानता था और उनकी क्या करता था? पूजा करता था। ठीक है, तो यही अंतर था हीनयान में और महायान संप्रदाय में। आगे बढ़ेंगे कि महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? ठीक है, तो महात्मा बुद्ध ने सबसे ज्यादा जो उपदेश है वह कहाँ दिए? ऑप्शन ए पावापुरी में, ऑप्शन बी श्रावस्ती में, ऑप्शन सी गांधार में और ऑप्शन डी उज्जैन में। तो इसका जो सही आंसर है वह है श्रावस्ती में। ठीक है, तो महात्मा बुद्ध ने सबसे ज्यादा जो उपदेश दिए हैं वह दिए हैं श्रावस्ती में, यानी इस प्रश्न का बी ऑप्शन सही है। ठीक है, अगर हम बात करें कि श्रावस्ती में क्यों दिए हैं, तो बुद्ध के जो सब सबसे ज्यादा शिष्य थे वह कहाँ रहते थे? वह कौशल राज्य में रहते थे। कहाँ रहते थे? कौशल राज्य था। कौशल राज्य में बुद्ध के सर्वाधिक शिष्य क्या करते थे? रहते थे। और कौशल राज्य की राजधानी थी श्रावस्ती, इसलिए जो बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश दिए वह दिए श्रावस्ती में। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।